हमारा मार्ग परमपूज श्री स्वामी जी माहराज ने निर्धारित कर दिया है उस पर चलना ये मेरी बुद्धी मता है परतेक मानव जो महराज की चरन शरन में आ गया ये ग्यान अपने लिए माने और अपना नरीक्षन करे ये ग्यान दूसरे के लिए नहीं है ये ग्यान मेरे लिए है परतेक सादक ऐसी भावना बनावे ये किसी और के लिए नहीं कहा गया ये मेरे लिए कहा गया है अरम कर ले अपना नरीक्षन जो मैं दिखता हूँ और जो मैं कर रहा हूँ वैं नहीं हूँ जो मैं दिखाई देता हूँ और जो कर रहा हूँ वैसा नहीं हूँ कैसा हूँ जो मेरे भीतर विचार चल रहे हैं मैं वैसा हूँ अच्छे अत्वा बुरे प्रतेक मानव अपना निरिक्षन आप कर सकता है और उसकी क्या अवस्था है बड़ी सुगंता से जान सकता है दूसरों के प्रती वैर भाव चल द्रो दोका क्या ये भाव है बीतर तो मेरी गती कीडे मकौडे से ज़्यादा नहीं है अब इस मानव दे में रहते हुए अवग्या हो गई दूसरे का अपमान हो गया इस शरीर द्वारा प्रन्तु जब एकांत में बैठा उसके लिए जो पश्चा ताप हुआ वे तू है जो तेरे से अवग्या हुई वे तो आवेश के कारण हुई अथ्वा अग्यान के कारण हुई जो भी तूने किया प्रन्तु अब जब तू एकांत में बैठकर चिंतन करता है अगर आतम गलानी होती है इसका ताप्रिया तू भीतर से पवित्र है करम उलट अवश्वा प्रन्तु आतमा से तू पवित्र गुरुदेव की कृपा का पात्र और कृपा मैं दृष्टी गुरुदेव की तेरे उपर है बुराई को बुराई जान लेना समझ लेना ये बहुत बड़ा गुन है अन्न था व्यक्ति कितना भी बुरा करम कर ले उसको यही नहीं पता ये मेरा बुरा करम है तो वास्तम में जो मानव के सूक्षम विचार है जो भीतर भाव है वै महतपूरण है उनी भावों से ये बाहिया जो करम इंद्रिया है जैसे भाव होंगे वैसे करम होंगे अब सूक्षम तर जो प्रारब्द साथ में चलता है समय कुछ समय अपने प्रारब्द करम के कारण ही आया करते है एक व्यक्ति एक स्थान पर बैठ करके बहुत हंसी खुशी बड़ा सुक मैं जीवन व्यतीत कर रहा है और बहुत भीतर से प्रसंद हर्शित है साथ में ही एक घर छोड़ कर दुखी है कश्ट में हैं तकलीफ में हैं वे एक सा समय है क्या कारण है कारण तुने अपने बीज कैसे बोई है शुब करम के पुन करम के परहित सेवा परहित पर उपकार के परहित परोपकार उसका फल तु सुख वैभव एश्वर्या मन की शामती और सभी पदार्थों को प्राप्त कर रहा है और सुगमता से प्राप्त करता है साथ वाला मन में दुखी बैटा है तकलीफ में बैटा है एकी स्थान पर है एक जैसा समय है और एक जैसा सबकुछ वैवाता वरण प्राप्त हो रहा है प्रअंतु करम बीज अलग अलग है एक ने आम बोया आम मीथा फल प्राप्त हुआ एक ने जहर बोई हुई है धाक बोया हुआ है अब उससे अंगूर कैसे प्राप्ट हो जावेंगे अब सुख कहां से आ जावेगा अपने सुक्षम भावों की और विशेश ध्यान देना होगा क्योंकि करम कलाप बीज बीज से तरू एक वरिख्ष को पैदा होने के लिए बीज चाहिए उसको तरू पौदा लग गया पेड़ बन गया अब उस तरू को फल जो है अब चाहे तो खीज करके चाहे रीज करके अगर उस तरू उस पौदे का बीज आम है तो तुझे आम फल के रूब में प्राप्त हो जावेगा जो तु करम किया अगर तुने बीज बुरे करम के बोधिये बुराई कर दी बीतर भाव अपने मलिन रखते हुए करम करता चला गया तो तेरे को वै कड़वा ढाक वैही तो तुझे प्राप्त होगा अब फल को प्राप्त करते हुए किस बात का रोना यहाँ अब गुरू की अवश्यक्ता होगी जो सत का ग्यान देगा अब गुरू वै मार्ग बताएगा जिसके लिए हमने याचना की गुरू महराज के शब्दों में अपने पत पर आप चलाओ इसमें दो बाते हैं एक अपना पत जो आपने हमें मार्ग बताया है यह कठिन लग रहा है हमें यह कठिन है चाहते हैं चला प्रंतु पूरंता नहीं चल पाते एक तो इनके शब्दर्थ यह है कि जो पत आपने बताया है गुरुदेव सेवा परहित प्रुपकार नामका सिम्रन स्वाध्याय इत्याली शुब करा यह मन को बहुत भाते हैं प्रंतु यह आप द्वारा दर्शाया मार्ग इस पर चलना कठिन लगता है कहां पर हमारी वृतियां आपने कहा मात पता बांधव सुतदारा धन जन साजन सका प्यारा अंत काल दे सकेना सहारा यह ग्यान तो मुझे हो गया प्रंतु फिर इस पर चलना कठिन क्या समय है ससंका समय है जाब का कोई बंदू आ गया कोई मित्तर आ गया कोई रिष्टे नाते में अपना सामने आ गया अब तिया किसका किया ससंका तिया किसका किया जाब का जबकि नाम सिमरन होवे सहाई ये सिमरन मेरा सहाई खोना था और मैं संगी साथी जो संग सखा सब तजगेो कोऊना निभियो साथ गुरुनानक देवजी महराज की वानी शिरी गुरु गुरंसाहा मैं फिर उस ओर चल पड़ा महत्तव किसको दिया मित्तर को बंदू बांदव को कि उन्होंने आना है और वै आए हुए है मैं उनको छोड़ करके कैसे जाओ उन्होंने तो छोड़ ही देना है तुझे और वै नहीं छोड़ेंगे और तू छोड़ के उस दुनिया में चला जावेगा वै तो छूटी जाना है तीन लोग का समझिये सार राम नाम सब ही सुखकार तीनों लोग का जो तेरा साथी था तो उसको छोड़ दिया तब ये प्रार्थना की है मानव ने साथक ने अपने पत पर आप चलाओ एक तो ये इसका अर्थ दूसरा हे गुरुदेव हे भगवन वै पत अपना पत जो तेरे धाम तक ले जावे वै मुझे पत बताईए अब यहां पर ये ग्यान अती पचीदा हो जावेगा कठिन इसलिए है इसको समझना यहां अग्यान वश क्या उचित अथ्वा अनुचित पहले तो ये समझना है मानव को जिस परकार अर्जुन ने कहा भगवान शिरी कृष्ण चंदर जी महाराज को हे भगवन मुझे एक निश्चित मार्ग बताओ ये कभी तो आप कहते हैं करम करना अनिवार्या नियम है करतव करम करना अनिवार्या नियम है अब मैं अपने संगी साथी दोस्त मित्तर अत्वा अपने परिवार जनों के लिए अगर कार्या करता हूँ तो मेरा करतव करम है और आप कहते हैं त्याग उत्तम है अब अगर इनका त्याग करता हूँ तो ये आप मिली जुली बात ना मुझे कहो मुझे एक निश्चित सिधान समझाओ मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है बस मुझे तो सिधा सादा बताईए कि मुझे क्या करना है और क्या नहीं करना है भगवान लेला परशोतम ये अनादी काल से चलाया है हे मानव तो पुरशार्थी बन परंतु तियाग का संग का तियाग तेरा सच्चा मितर है तेरा बंदू है हे भगवन एक तरफ आप कह रहे हैं तू पुरशारती बन दूसरी तरफ आप कह रहे हैं तू त्यागी बन अब पुरशारत करना और तियाग करना ये तो विपरीत है नहीं विपरीत नहीं है तियाग अपने अग्यान का तियाग कर जो तेरी वृती तेरे को उस धाम की और ना ले जाने के लिए वै तेरे मन के भाव है तो तियाग उसका कर वै तेरा मितर है तियाग मितर है तियाग तेरा बंदू है वै जो ग्यान झाल झाल